हेलो दोस्तों, आज हम लिखने वाले हैं वायु प्रदूषण पर 250 शब्दों में निबंध। और दोस्तों, वीडियो देखने के बाद अगर यह निबंध आपके लिए हेल्पफुल होगा तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। निबंध वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण आजकल प्रमुख पर्यावरणीय मुद्दों में से एक है। वायु प्रदूषण से प्रतिदिन लोगों के स्वास्थ्य पर बहुत बुरा असर पड़ रहा है। वायु प्रदूषण से लोगों को सांस संबंधी कई रोग होते हैं, जिसमें लोगों को सांस लेने में दिक्कत होती है। यहाँ तक कि फेफड़ों के कैंसर होने का मुख्य कारण हवा का प्रदूषित होना ही है। इसके साथ साथ वायु प्रदूषण अन्य शारीरिक अंगों को भी प्रभावित करती है। प्रदूषित हवा में सांस लेने के कारण हमारा स्वास्थ्य दिन प्रतिदिन खराब होता जा रहा है। वायु प्रदूषण के निरंतर बढ़ने के पीछे कई कारण हैं। सबसे पहला कारण है परिवहन साधन से निकलने वाली धुआं, जो वायुमंडल को सबसे ज़्यादा प्रदूषित करती है। दूसरा कारण है बढ़ते हुए औद्योगिकरण और उनसे निकलने वाली धुआं, जो पर्यावरण में मिलकर शुद्ध हवा को प्रदूषित करती है। तीसरा कारण है मनुष्य की हमेशा बढ़ती हुई जनसंख्या और उनकी आवश्यकता में हो रही वृद्धि, जो प्रदूषण होने का मुख्य कारण है। सभी तरह के प्रदूषण पर्यावरण से जुड़े हुए हैं, जो हमें प्रभावित करते हैं। वायु प्रदूषण के स्तर को कम करने के लिए हमें अपनी क्रियाकलापों में बड़े स्तर पर परिवर्तन लाने होंगे। हमें वायु प्रदूषण के प्रभावों को कम करने के लिए पेड़ों को नहीं काटना चाहिए, बल्कि हमें अधिक से अधिक पेड़ लगाना चाहिए। हमें प्रदूषण रहित, धुआं रहित परिवहन का प्रयोग करना चाहिए। कल कारखानों की स्थापना आवासीय क्षेत्रों से दूरी पर की जानी चाहिए। इसलिए यह हम सभी की जिम्मेदारी है कि हम अपनी भूमिकाओं को निभाने के लिए प्राकृतिक तरीकों को अपनाएं और पर्यावरण को स्वच्छ रखने में अपना योगदान दें। धन्यवाद।